हेलो दोस्तों, अगर आप भी एक कंटेंट क्रिएटर हैं और आप भी यूट्यूब में वीडियो अपलोड करते हैं तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। क्योंकि दोस्तों अगर आपने कि कभी ना कभी ये ज़रूर प्रॉब्लम फेस किया होगा कि आपके वीडियो में व्यूज़ कम आते हैं। दोस्तों हमेशा आपको एक बात ध्यान रखना चाहिए कि वीडियो को इतना कितना भी कैसे भी आप रिकॉर्ड करें, कितना भी एडिट करें, अगर आपके वीडियो का thumbnail अच्छा नहीं होगा तो आपके वीडियो में व्यूज़ नहीं आएंगे। तो आज आपको सिखाऊंगा कि एक क्लिकेबल और अट्रैक्टिव thumbnail कैसे बनाते हैं, वो भी आप अपने मोबाइल फ़ोन से बना सकते हैं। मैं बहुत ही सिंपल एडिटिंग के माध्यम से आपको सिखाऊंगा दोस्तों। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इन अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहूं। तो वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको मोबाइल में जाना है और आपको मोबाइल में आपको मेरे इधर साइड में मेरे मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिख जाएगी दोस्तों। मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर लेता हूं। आप देख सकते हैं दोस्तों। सबसे पहले आपको क्या करना है, pixellab एप्लीकेशन ओपन कर लेना है दोस्तों, क्योंकि जितने भी क्रिएटर हैं जो कि अच्छी क्वालिटी में अपना thumbnail क्रिएट करते हैं वो सब pixellab ही एप्लीकेशन का यूज करते हैं। और मैं भी सेम टू सेम अप, अपने जैसे ही आपको thumbnail बना के सिखाने वाला हूं दोस्तों। इसलिए हम भी क्या करेंगे, pixellab एप्लीकेशन ओपन करेंगे। तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है दोस्तों, और प्ले स्टोर में जाने के बाद सर्च बॉक्स में सर्च करना है pixellab. जैसा कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, pixellab एप्लीकेशन आ चुका है। इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल कैसे करना है, इंस्टॉल बटन में क्लिक करेंगे, सिंपल ही इंस्टॉल हो जाएगा। देखिए मेरे मोबाइल में ये ओपन है, इंस्टॉल पहले से है, तो हम सिंपल ही इसे ओपन करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे आप इसे ओपन करेंगे ये कुछ इस प्रकार को आपके मोबाइल में भी ओपन होगा। तो सिंपल ही आपको फर्स्ट स्टेप क्या करना है दोस्तों कि इस ये जो टेक्स्ट है इसको आपको डिलीट कर देना। डिलीट कैसे करना है, सिंपल ही आपको इस डिलीट वाले, मैं आपको सिंपल और जितना हो सकेगा इजी तरीका आपको बताऊंगा दोस्तों। एकदम सिंपल एडिटिंग सिखाऊंगा ताकि आपका ज़्यादा टाइम ना वेस्ट हो और आप भी एक अच्छा अट्रैक्टिव thumbnail बनाना सीख जाएं। मैं पूरी प्रयास करूंगा दोस्तों। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको थ्री लाइन में क्लिक करना है। इधर कॉर्नर पे आपको दिख जाएगा, अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इधर आपको दिख जाएगा थ्री लाइन, इसमें आपको क्लिक कर देना है सिंपल। इसके बाद आपको क्लिक करना है दोस्तों इमेज साइज में।
इमेज साइज में आपको क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पास कस्टम का ऑप्शन है, तो आपको कस्टम में क्लिक करना है और इसमें नीचे देखिए एक ऑप्शन है YouTube thumbnail, इसमें आपको क्लिक करना है। इसके बाद ओके कर देना है। सिंपल ये प्रोसेस है दोस्तों, इनको याद रखिएगा। अगर आपको नहीं याद रहता तो आप वीडियो को बार बार देख के भी कर सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों, फिर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको जाना है इस ऑप्शन में, आपको जाना है यहाँ पास फोर्थ वाले ऑप्शन में। देख सकते हैं दोस्तों ये जो कॉर्नर में है हमारे नीचे साइड, इसमें आपको फोर्थ वाले ऑप्शन में जाना है और क्लिक करना है। यहाँ पास आप देख सकते हैं कलर का एक ऑप्शन है, इसमें हम कलर में क्लिक करेंगे और यहाँ पास आपको दो कलर का ऑप्शन मिलता है, एक जो कि सिंपल एक कलर होता है और दूसरा जिसमें आप मिक्स करके दो कलर यूज कर सकते हैं। मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ दोस्तों कि आप अपने thumbnail का जो बैकग्राउंड है उसको एक ही कलर चूज़ करिए। मैं तो हमेशा ब्लैक कलर यूज करता हूँ, तो अगर आप भी ब्लैक कलर यूज करना चाहते हैं तो ब्लैक में क्लिक कर दीजिए। देखिए दोस्तों ये मेरा ब्लैक कलर हो चुका है और मैं इसको राइट कर देता हूँ। सेकंड स्टेप देखिएगा दोस्तों, आपको क्या करना है, अपने गैलरी पे जाना है। गैलरी पे कहाँ से जाना, देखिए दोस्तों हमें इस प्लस आइकन में क्लिक करना है। हम प्लस आइकन में क्लिक करते हैं और यहाँ पास फ्रॉम गैलरी में चले जाते हैं, जो कि गैलरी में जाने के बाद दोस्तों आपको जाना है इस इस वाले, आपको मैं टेम्पलेट का लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो इसको आपको ओपन कर लेना है और सेलेक्ट करके आपको इसको यहाँ पास ला के रख देना है। देखिए दोस्तों जैसे मैं कर रहा हूँ आप भी सेम सेम टू सेम इसी स्टेप में करिएगा, आपका भी मैं बोलता हूँ कि आपका भी बहुत अच्छा thumbnail बन के आएगा। तो चलिए ये हो गया, इसको एक बार क्लिक करिएगा दोस्तों और इसका कॉपी बना लीजिएगा, एक और कॉपी कर लीजिएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पास जाना है, देख सकते हैं ये लेयर का ऑप्शन होता है दोस्तों, इसको हम लोग लेयर बोलते हैं। इस लेयर के ऑप्शन में अपन क्लिक करेंगे और देखिए इसका कॉपी बनाने के लिए हम इसमें एडिट में जाएंगे। यहाँ पास देखिए एक एडिट का भी ऑप्शन है, ये देखिए पेंसिल का आइकन बना हुआ है दोस्तों, तो इसमें सिंपल ही क्लिक करना है और देखिए एक कॉपी का ऑप्शन है, तो हम कॉपी में क्लिक कर देते हैं और ये कॉपी हो गया। सिंपल हम पिछले वाले ऑप्शन को क्या करेंगे फ्रेंड्स, लॉक कर देंगे और लेयर को बंद करके इसको देखिए यहाँ पास नीचे लाएंगे स्लाइड करके और इसको इतने में रख देंगे दोस्तों, थोड़ा छोटा कर देते हैं, ये देखिए, और इसको भी लेयर में जाके लॉक कर देंगे। अब इसके बाद आप ध्यान से देखिएगा दोस्तों, फिर से हमें गैलरी में जाना है। गैलरी में कैसे जाना है आपको पता चल गया है, फ्रॉम गैलरी में जाना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पास एक इमेज सेलेक्ट करेंगे अपनी, एक कोई भी मैं इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि इसको ले लेता हूँ और इसको राइट कर देता हूँ। एक सेकंड दोस्तों, ये दूसरी आ गई है, इसको डिलीट करता हूँ, फिर प्लस आइकन, फिर गैलरी, और देख सकते हैं हमें ये वाली मैंने अपनी एक इमेज सेलेक्ट कर ली है। आपको भी इसी को करना है और इसको ला के मैं कुछ यहाँ पास ऐसे फिक्स कर देता हूँ दोस्तों।
आपको भी ऐसे ही कर लेना है जितना आप अपने हिसाब से कर सकें, अपने इमेज के हिसाब से। मैंने इसको कर लिया। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, अब मुझे कुछ टेक्स्ट में लिखना है। तो देखिए मैं अभी आपको बस एग्जांपल दिखाने के लिए मैं बन, वीडियो बना रहा हूँ। तो मैं जैसे यहाँ पास टेक्स्ट के ऑप्शन में क्लिक करता हूँ। टेक्स्ट के ऑप्शन में आपको कैसे जाना है दोस्तों, तो मैं आपको एक बार फिर से ले जाके दिखा देता हूँ। आपको ये देख सकते हैं ए वाला निशान दिख जाएगा ये यहाँ पास, इसमें आपको क्लिक करना है एक बार एक बार। और देखिए यहाँ पास एक टेक्स्ट का ऑप्शन आ चुका है, ये देखिए इस प्लस आइकन में क्लिक करेंगे और यहाँ पास एडिट का ऑप्शन आ जाएगा। देखिए ये देखिए दोस्तों यहाँ पास एडिट का ऑप्शन आ चुका है। सिंपल आप एडिट में जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास कुछ इस प्रकार का आ जाएगा ऑप्शन। तो यहाँ पास अब हम लिखते हैं, आपको जो thumbnail बनाना है वही यहाँ पास टाइप करिएगा दोस्तों। याद रखिएगा तो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव कीवर्ड यहाँ पास आप लिखें। तो मैं आपके एग्जाम्पल के लिए लिखता हूँ यूट्यूब यूट्यूब चैनल। मुझे लिखना है यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, तो मैं अभी सिर्फ इंग्लिश वर्ड में यूट्यूब चैनल बस लिखा हूँ और देख सकते हैं आप, मैं पहले वाले को डिलीट कर दिया और ये देखिए इतना ठीक रहेगा दोस्तों। इसके बाद क्या करना है, थोड़ा सा इसको नीचे स्लाइड करना है और आप यहाँ पास देख सकते हैं एक फॉन्ट का ऑप्शन है जिसमें ए बी का लोगो बना हुआ है, इसको आपको क्लिक करना है। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखिए ए बी का लोगो है और फॉन्ट फॉन्ट लिखा है, तो इसमें आपको क्लिक कर देना है सिंपल। और यहाँ पास से माई फॉन्ट में जाना है। अगर दोस्तों आपके पिक्सल लैब में ये माई फॉन्ट नहीं है तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपको इसका भी वीडियो बना दूंगा कि आपको इसे कहाँ से डाउनलोड करना, कैसे इसमें ये माई फॉन्ट आते हैं, इन सब के बारे में भी मैं आपको एक वीडियो बना के दूंगा दोस्तों। वो बहुत ही जल्द मैं अपने चैनल में अपलोड कर दूंगा, तो आप जाके देख भी सकते हैं। तो इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, इन फॉन्ट में जाने के माई फॉन्ट में जाने के बाद यहाँ पास मैं ये वाला फॉन्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, खंड वाला, और इसको ओके कर देता हूँ। देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार का हमारा दिख रहा है। तो इसके बाद मैं क्या करता हूँ, कलर के ऑप्शन में जाता हूँ और इसे रेड कलर दे देता हूँ। ये देखिए दोस्तों बहुत ही अच्छा दिखने लगा है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जाना है हमें। नेक्स्ट स्टेप में जाने से पहले आप देखिए दोस्तों आपको यहाँ पास एक थर्ड ऑप्शन आ रहा है, इसमें आपको क्लिक कर देना है। ये थर्ड वाले ऑप्शन में जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पास देख सकते हैं एक शेप का ऑप्शन है, ये हमें एक शेप लेना है, तो शेप में हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हमने शेप में क्लिक किया तो इस प्रकार का हमारे सामने आ गया। तो हम इसको एक छोटा सा शेप ले लेंगे, कुछ इतना बड़ा बड़ा, इसको यहाँ पास रख देंगे दोस्तों। ये ज़्यादा हो गया, थोड़ा सा और कम, आप अपने हिसाब से रखिएगा दोस्तों। मैं इतना कर दिया इसको और थोड़ा सा नीचे जाऊंगा तो यहाँ पास आप देख सकते हैं एक रोटेट का ऑप्शन है। अगर आपको नहीं दिख रहा है दोस्तों तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, ये रोटेट वाले ऑप्शन में क्लिक करना है आपको। मैं थोड़ा सा इसे रोटेट कर लेता हूँ जिससे ये बहुत ही अच्छा दिखे। बस दो ही करना है, प्लस नहीं माइनस। देखिए दोस्तों इतना इसको कर लेना है और इसको राइट कर देना है। इसके बाद आपको कलर के ऑप्शन में जाना है। इस यहीं पास ये देखिए टी का लोगो बना हुआ है और नीचे कलर लिखा हुआ है, तो इसमें आपको सिंपल ही क्लिक कर देना है। कलर को इनेबल करेंगे दोस्तों और यहाँ पास हम हमेशा मैं अपने वीडियो के टाइटल के लिए येलो कलर सिलेक्ट करता हूँ दोस्तों। तो देखिए मैं येलो कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ। आपको क्या करना है दोस्तों, जो आपको पसंद लगे वो करिएगा, लेकिन मेरा रिकमेंड है कि आप thumbnail में रेड, ब्लैक, येलो इन सब कलर का ज़्यादा यूज करिएगा, क्योंकि ये ज़्यादा अट्रैक्टिव कलर हैं तो इनमें ज़्यादा क्लिक आते हैं। तो इसको मैं राइट कर देता हूँ दोस्तों। इसके बाद फिर से मैं ए वाले ऑप्शन में जाता हूँ और टाइटल में एक कीवर्ड लेता हूँ। यहाँ से फिर से टेक्स्ट लिखते हैं। देखिए यहाँ पास अब मैं लिखता हूँ यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं। तो देखिए दोस्तों ये अब मैं हिंदी से लिखूँगा कैसे बनाएं। तो देख सकते हैं आप कैसे मैं टाइप कर रहा हूँ। देख सकते हैं दोस्तों मैं इंग्लिश से टाइप किया और हिंदी से मेरे सामने आ चुका है। तो मैं इसको ओके कर देता हूँ और इसको यही इसी येलो वाले शेप में लाएंगे और इसको प्लस कर देंगे। देख सकते हैं दोस्तों अब इसको भी उतना ही रोटेट रोटेट करना है दोस्तों जितना मैंने शेप को रोटेट किया था। तो देख सकते हैं ताकि ये हमारा फिट हो जाए। ये देखिए दोस्तों ये हमारा बहुत ही अच्छे तरीके से सेट हो चुका है। अब क्या करना है आपको, ये जो शेप का ज़्यादा एरिया दिख रही है इसको आपको कट कर देना है। तो मैं इस शेप वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ और जो भी ज़्यादा एरिया है इसको कम करके। इसके बाद देखिए दोस्तों आपको लेयर के ऑप्शन में जाना है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है, लेयर के ऑप्शन में जाने के बाद ये दिख रहा है आपको लेयर, लेयर में क्लिक करेंगे और इन सबको अब लॉक कर देंगे। तो देखिए मैं शेप को लॉक कर देता हूँ और यूट्यूब चैनल को भी लॉक कर दिया, अपनी सेल्फी को भी लॉक कर दिया, सब कुछ लॉक कर दिया दोस्तों ताकि ये डिस्टर्ब ना हो। अब देखिए हमें इसका फॉन्ट चेंज करना है, कैसे बनाएं। तो इसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पास ए बी वाले फॉन्ट में जाना है और यहाँ पास माई फॉन्ट में जाना है। और ये देखिए मैं ये वाला फॉन्ट सेलेक्ट कर लिया और इसको यहाँ पास ला के रख दिया। देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा फॉन्ट है। आप भी, मेरा रिकमेंड है कि आप भी इसी फॉन्ट को यूज किए कीजिए ताकि आपका भी thumbnail बहुत ही अच्छा बने। इसके बाद चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट स्टेप में।
यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं इतना हो गया। अब इसके बाद मुझे और भी थोड़ा सा इसमें अच्छा बनाना है, तो इसमें मैं थोड़ा सा और लिखूँगा। तो देखिए और क्या लिखते हैं। अब मैं हिंदी वर्ड्स का ज़्यादा यूज कर रहा हूँ दोस्तों। मैंने यहाँ पास लिखा है दोस्तों बस पाँच मिनट में यूट्यूब चैनल कैसे बनाएं, बस पाँच मिनट में। देख सकते हैं दोस्तों मेरा लिख के आ चुका है। अब मैं क्या कहता हूँ, इसका थोड़ा सा साइज बढ़ा बड़ा कर लेता हूँ। यहाँ पास कॉर्नर में पकड़ के इसको आपको खींचना है तो इसकी साइज जो है बड़ी होती जाएगी। तो देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार दिखने लगा है दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे, फॉन्ट में जाएंगे और यहाँ पास इसका फॉन्ट चेंज कर देंगे दोस्तों। हमें ये वाला फॉन्ट बहुत ही पसंद आता है, मैं अपने ज़्यादातर वीडियो में इसी फॉन्ट का यूज करता हूँ। इसके बाद मैं क्या करूँगा दोस्तों, बैकग्राउंड में जाऊँगा और बैकग्राउंड को इनेबल कर दूँगा और इसका जो बैकग्राउंड है मैं वाइट कर देता हूँ दोस्तों। और इसका थोड़ा सा लेफ़्ट वाले पोजीशन को मैं बढ़ा देता हूँ, आठ नौ कर दिया, और राइट वाले को भी थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, सेम, और राइट कर देता हूँ। इसके बाद मुझे कलर के ऑप्शन में जाना है दोस्तों और मैं कलर को ब्लैक कर देता हूँ। ये देखिए, तो अब मेरा कुछ इस प्रकार का दिखने लगा है thumbnail. तो अब हम थोड़ा सा इससे सजाने का काम करेंगे दोस्तों। तो देखिएगा आप, एक फॉन्ट यहाँ पास हम और यूज करें, सॉरी एक टेक्स्ट हम यहाँ पास और यूज करेंगे दोस्तों, तो उसको भी जल्दी से हम ऐड कर लेते हैं। आप देखते रहिए और बने रहिए वीडियो में।
तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने अपना टाइटल लिख ली, वो सॉरी देख सकते हैं दोस्तों मैंने अपना टेक्स्ट लिख लिया है। इसको सिंपल ही राइट करेंगे। तो देखिए इसको थोड़ा सा शेप मैं बड़ा कर देता हूँ ताकि ये आपको समझ आए। इसको इतना करता हूँ और इसको थोड़ा सा रोटेट कर देते हैं दोस्तों। देखिए कुछ इतना कर देते हैं दोस्तों ताकि ये मेरा अच्छा दिखने लगे।
देखिए कुछ इतना कर देते हैं दोस्तों ताकि ये मेरा अच्छा दिखने लगे। इसको राइट करते हैं दोस्तों और आप सिंपल इसमें हम क्या कहते हैं, यहाँ पास हम जाएंगे दोस्तों, कलर वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और मैं इसका कलर क्या रखता हूँ देख सकते हैं यहाँ पास मैं हमेशा इसका कलर यही यूज करूँगा दोस्तों। अगर आप मेरे बताए हुए दिए गए कलर को यूज करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आपका भी टाइटल अट्रैक्टिव बन सकता है, क्लिकेबल बन सकता है। तो ये मेथड मेरा ज़रूर यूज करिएगा दोस्तों। चलिए मैं इसका क्या करता हूँ, एक बार फिर से फॉन्ट चेंज कर देता हूँ तुरंत। इस बार ये वाला फॉन्ट यूज कर लेता हूँ और ये देखिए देख सकते हैं दोस्तों मेरा जो thumbnail है वो कुछ इस प्रकार का भी बन के रेडी हुआ है, लेकिन अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है दोस्तों। आप वीडियो को छोड़ के मत जाइएगा, पूरा वीडियो में लास्ट तक बने रहिए तभी आपको पूरा समझ में आएगा। तो देखिए दोस्तों अब आपको क्या करना है, इसके बाद आपको क्या करना है, लेयर के ऑप्शन में जाना है और इन सभी को लॉक कर देना है। मैं सभी को लॉक कर दिया हूँ। देखिए दोस्तों ये जो मैंने फर्स्ट में ही इसको लॉक किया था, जो मैंने टेम्पलेट यूज किया था, इसको अभी अनलॉक करने का टाइम आ गया है। तो इसको अनलॉक करेंगे और इसको कुछ ला के यहाँ पास इस प्रकार का रख देंगे। थोड़ा सा इसका साइज बढ़ा देते हैं कुछ इतना। अब देखिएगा दोस्तों क्या होता है, इसको फिर से जाके लॉक कर देंगे दोस्तों। ये देखिए कुछ इस प्रकार का हमारा दिखने लगे है। अब क्या करना है दोस्तों, आपको शेप में जाना है, ये थर्ड वाले ऑप्शन में, और एक शेप का शेप फिर से हमें लेना है। तो देख सकते हैं इसकी साइज मैं थोड़ा सा इतना बढ़ा लेता हूँ, कुछ थोड़ा सा और लंबा चौड़ा हो जाए। इतना होने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पास रोटेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसा कि मैंने आपको पहले भी दिखाया है। एक बार फिर से दिखा देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर रोटेट के ऑप्शन में जाना है आपको और ये रोटेट करना है इस शेप को, कुछ इतना कर देते हैं दोस्तों और इसको सेट कर देंगे। थोड़ा सा इसको और बड़ा कर लेते हैं दोस्तों ताकि ये हमारा सेट हो जाए अच्छे तरीके। देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा शेप पूरा अच्छे तरीके से हो गया है। अब हम इसको राइट कर देंगे। देखिएगा दोस्तों अब बहुत ही अच्छा हमारा शेप बन के आने वाला है। हमारा जो thumbnail है वो बहुत ही अट्रैक्टिव लगने वाला है। तो इसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, सिंपल ही कलर वाले ऑप्शन में जाना है और कलर के ऑप्शन में जाने के बाद इसको इनेबल करके रेड कर देंगे। मैं हमेशा इसे शेप को जो है रेड का ऑप्शन रेड कलर कर देता हूँ। आपको जो कलर पसंद है वो सिलेक्ट करिएगा दोस्तों। इसके बाद क्या है, यहाँ पास देख सकते हैं एक ऑपेसिटी का ऑप्शन है, ऑपेसिटी में आपको क्लिक कर देना है, जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ आपको। इसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इसको ऑपेसिटी को आपको ट्वेंटी कर देना है दोस्तों। ट्वेंटी ही रखिएगा, ट्वेंटी वन कर सकते हैं और इसको राइट कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों अभी कुछ इस प्रकार का हमारा thumbnail दिख रहा है। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पास आप जाएंगे, थोड़ा सा और ऊपर करेंगे, यहाँ पास देख सकते हैं एक टू बैक का ऑप्शन है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये आपको अब इसमें क्लिक कर देना है एक बार। देख सकते हैं ये जो हमारा शेप है ये हमारे फ़ोटो के पीछे जा चुका है। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इसको राइट कर देंगे और यहाँ पास आप देख सकते हैं लेयर के ऑप्शन में मैं गया और इसे भी कर देता हूँ लॉक। ये देखिए अब ये इससे ये होगा दोस्तों, ये हिलेगा नहीं। अब एक और फाइनल स्टेप हम करेंगे। क्या करेंगे कि हम यहाँ पास थोड़ा सा YouTube का लोगो लगाएंगे जिससे हमारा वीडियो thumbnail और भी अट्रैक्टिव लगे और क्लिकेबल बने। तो हम क्या करेंगे, प्लस के आइकन में क्लिक करेंगे और फ्रॉम गैलरी में क्लिक करेंगे दोस्तों। ये बहुत ही सिंपल स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ और बहुत ही इजी तरीका सिखा रहा हूँ दोस्तों। कुछ भी इसमें झंझट नहीं है, कुछ भी एडिट नहीं है, बस बहुत ही सिंपल तरीका मैंने आपको दिखा दिखाया है। तो देखिए मैं यहाँ पास जाता हूँ और एक YouTube का जो लोगो है इसको सेलेक्ट करके राइट किया और देखिए इसको ला के यहाँ पास रख देता हूँ, थोड़ा सा रोटेशन, बस। देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस प्रकार का हमारा अब YouTube channel कैसे बनाए, ये thumbnail हमारा बन के आ चुका है। क्लिकेबल है या नहीं आपको बताना है। इससे पहले मैं क्या कहता हूँ, थोड़ा सा अपने ये जो प्रोफाइल लगाया है इसको और थोड़ा सा फ़ोटो यूज किया था, इसको थोड़ा सा और अट्रैक्टिव बनाते हैं। तो इससे पहले मैं इसको लॉक कर देता हूँ और ये अपनी फ़ोटो में क्लिक कर लेना है दोस्तों और इसमें क्लिक करना है और इसको थोड़ा सा नीचे करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों एक स्टॉक का ऑप्शन है, इसे हम इनेबल इनेबल करेंगे और इसे यहाँ पास हम वाइट का स्टॉक दे देते हैं टू परसेंट। हाँ टू परसेंट तक ठीक रहेगा दोस्तों। टू परसेंट का मैंने इसमें स्टॉक दिया है दोस्तों, थोड़ा सा इसे और ही अच्छा बनाने के लिए। इसमें क्या कर सकते हैं दोस्तों, शैडो भी आप दे सकते हैं, तो मैं थोड़ा सा इसमें शैडो भी लगा देता हूँ। और ये देखिए कुछ रे, ब्लर रेडियंस इतना कर देता हूँ ताकि ये हमारा अच्छा और अट्रैक्टिव लगे।
रेड कलर का सही रहेगा दोस्तों, तो रेड कलर मैं कर देता हूँ। आप देख सकते हैं आपके सामने हमारा ये जो thumbnail है ये बन के बिल्कुल ही रेडी हो चुका है। एकदम सिंपल स्टेप, सिंपल एडिटिंग और सिंपल ही तरीके से मैंने आपको बताया है। अभी रुकिएगा दोस्तों, अभी वीडियो में आप बने रहिए। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पास सेव का एक ऑप्शन दिख रहा है, अगर आपको नहीं दिख रहा है तो दिखा देते हैं। सबसे मेन इंपॉर्टेंट यही होता है दोस्तों कि thumbnail तो हमने बना लिया, अब इसे एच डी क्वालिटी में कैसे डाउनलोड करते हैं तो वो मैं आपको सिखा देता हूँ। ये लास्ट स्टेप है दोस्तों। तो यहाँ पास आपको क्लिक करना है और यहाँ पास आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, सेव एस प्रोडक्ट और दूसरा ऑप्शन है सेव एस इमेज। तो आपको सेव एस इमेज में क्लिक कर देना है और यहाँ पास आप देख सकते हैं दोस्तों जो कस्टम का ऑप्शन है ऊपर, तो आपको फॉर्मेट में जे पी जे पी जी ही रहने देना है दोस्तों, इसको पी एन जी नहीं करना है। देखिए यहाँ पास दो ऑप्शन मिल जाते हैं, पी एन जी और जे पी जी, तो आपको जे पी जी ही रहने देना है। नीचे क्वालिटी का एक ऑप्शन है जिसमें कस्टम का ऑप्शन है, तो इसमें हम एरो साइड में क्लिक क्लिक करेंगे और कस्टम को अल्ट्रा कर देंगे, जिसकी वजह से हमारा जो thumbnail है वो एकदम एच डी क्वालिटी में डाउनलोड होगा। दोस्तों मैं डाउनलोड करके आपको दिखाऊंगा भी। तो ये देख सकते हैं, मैं सेव टू गैलरी में क्लिक देख सकते हैं दोस्तों जो हमारा thumbnail है वो पूरा के पूरा एच डी क्वालिटी में डाउनलोड होकर आ चुका है। मैं आपको दिखा देता हूँ एग्जाम्पल के लिए। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा thumbnail जो है एच डी क्वालिटी में बन के आ चुका है। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये एकदम से जूम हो जाता है, जैसा हमने बनाया है वैसे ही आया है दोस्तों।
तो अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपने मेरा पूरा वीडियो वॉच किया है। चलिए मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसी ही छोटी सी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर दोस्तों।